Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So चलिए देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे कर रहे हैं आज हम ग्रेविटेशन चैप्टर के। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो हमें दिया गया है वो क्या दिया गया है, the acceleration of a body due to attraction of earth radius r at a distance two r. देखिए इस चीज को आप बहुत ध्यान से देखिए, from the surface of earth से टू आर डिस्टेंस पर आपसे पूछा गया है। तो एक फार्मूला आपको याद आ रहा होगा, variation of gravity, g dash equals to g one minus two h by r. Variation in gravitational acceleration with height, एक तो फार्मूला आपको याद आ रहा होगा। तो क्या आप इस फार्मूले को लगा सकते हैं? नो, बिल्कुल नहीं लगा सकते इस फार्मूले को। जानते हैं क्यों? क्योंकि इस फार्मूले में आपने अप्रोक्सीमेशन किया था कि h upon r is very very less than one. याद है बेटा आपको?
Yes sir.
तब भी ये बाइनोमियल थ्योरम लगी थी और h बाई आर ऊपर उठ करके आ गया था। क्लियर है?
हाँ सर।
हाँ, तो इसमें आप अप्रोक्सीमेशन लगी थी और तभी इसके बाद बाइनोमियल थ्योरम का यूज हुआ था कंसेप्ट कि वन प्लस एक्स की पावर माइनस एन हो, सो ये बन जाता है वन माइनस एन एक्स। कब? जब h by r very very less than one. But यहाँ पे देखिए क्या हाल है, यहाँ पे h बाई आर की यदि मैं वैल्यू निकालूं तो कितनी हाइट पर ले गया है बेटा? टू आर पर। तो एच टू आर है और आर तो आर है, आर से आर बोलिए यहाँ तो टू आ गया।
दो आ गया।
क्या two very very less than one होता है कि नहीं होता?
नहीं सर।
नहीं होता, तो इसमें ये फॉर्मूला नहीं लग सकता है। तो फिर कौन सा फॉर्मूला लगेगा? तो फिर आपके पास में जो सिंपल फॉर्मूला होता है कैसा होता है? G dash equals to G clear R upon R plus H का whole square.
G R square by R plus H square whole square.
I think ये होता है फॉर्मूला, है ना?
Yes sir.
बिल्कुल सही, यही होता है G dash equal to G R upon R plus H का होल स्क्वायर।
Whole square.
ये फॉर्मूला अप्लाई होगा। पता है बेटा ये कहाँ से आता है?
हाँ सर।
ओके, इस तरीके से आता है। सबसे पहले सरफेस ऑफ अर्थ पर आप जी निकालते हैं, तो सरफेस ऑफ अर्थ पर जी जो आता है G equal to capital G mass of earth upon radius of earth का स्क्वायर।
G M V R.
आर यहाँ पे आर ई को हमने आर मान रखा है फिलहाल। फिर इसके बाद आप क्या करते हैं, एच हाइट ऊपर चले जाते हैं जो कि बहुत सिग्निफिकेंट हाइट है, तो टोटल रेडियस जो होती है मास की क्या बन जाएगी, आर प्लस एच। तो नया वाला gravitational acceleration G dash equals to G capital M E by R plus H का होल स्क्वायर निकल करके आएगा। This is number one, this is number two. अब नंबर टू में आप नंबर वन को डिवाइड कर दीजिए तो G dash upon G, number two में आपने वन को डिवाइड कर दिया तो G dash upon G equals to capital G M E upon R plus H का whole square divide by G M E upon R का whole square. G M E से ये क्या हो गया, कैंसिल हो गया। So G dash by G equals to ऊपर आ जाएगा आर स्क्वायर सबसे ऊपर और नीचे आर प्लस एच का whole square. So more clearly you can write G dash equals to G times of R by R plus H का होल स्क्वायर। बोलिए एग्री कि not agree?
Yes sir.
तो यहाँ से ये फॉर्मूला आपके पास यूज होगा इसमें। तो अभी तक तो हमने फॉर्मूले की बात करी, अब हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो क्या कह रहा है, एच कितनी है हमारे पास में, टू आर है। तो चलिए फिर पुट करना है। So G dash equals to G R upon R plus H का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे एच कितना जा रहा है, रेडियस के डबल के इक्वल।
Yes sir.
H यहाँ पे आर आर रहने दीजिए, H की जगह आप यहाँ पे टू are put कर दें whole square.
R one R plus two R three R हो जाएगा थ्री आर का नाइन are फिर आर कट जाएगा वन बाय नाइन हो जाएगा।
So G this is R square, यहाँ थ्री आर का whole square, this means nine R square, R square से R square cancel, so G dash equals to G by nine. Clear बेटा?
Yes sir.
So the gravitational acceleration equal to G by nine. और कोई क्वेश्चन?
नहीं सर। हाँ सर एक twenty.
Question number twenty.
Twenty.
Okay चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं बच्चों, क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी यहाँ पे हमारे सामने। So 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 this is question number twenty. Okay question कह रहा है the depth at which effective value of acceleration is gravity is G by four. Okay कह रहा कितनी डेप्थ में जाओगे कि इफेक्टिव एक्सेलरेशन जो है वो कितना हो जाना चाहिए, जी बाई फोर हो जाना चाहिए। चलो भाई देखते हैं कि, कितना जाएँगे हम डेप्थ पे। तो कितनी डेप्थ पे जाएँगे कि effective acceleration G by four हो जाना चाहिए। तो सबसे पहले तो हमें डेप्थ में जाने का फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो कल पढ़ाया गया डेप्थ में जाने का formula G dash equals to G one minus depth by R, याद आ गया?
One minus D by R. हाँ sir.
So G dash equal to G one minus D by R, ये हमारे पास में फॉर्मूला होता है डेप्थ में जाने का। सो, अब कह रहा है कि जो एक्सेलरेशन आ रहा है फाइनली वो जी बाई फोर हो चुका है। जो जी डैश की जगह आप यहाँ पे जी बाई फोर पुट कर दें equal to G one minus depth by radius of the earth. G से जी कैंसिल हो गया।
हाँ सर।
So one by four equals to one minus D upon R. तो डी अपॉन आर को लेफ्ट में लेके आएंगे। So D upon R left में आकर के कैसे दिखाई देगा? D upon R equals to one minus one by four. So D upon R equals to four minus one by four that is equals to three by four. So depth equals to three R by four, मतलब कि रेडियस का थ्री फोर्थ।
थ्री।
रेडियस का कितना करना पड़ेगा आपको? थ्री फोर्थ करना पड़ेगा।
Three fourth.
क्लियर है? So let's check the answer.
Yes sir.
यहाँ पे रेडियस का कितना हमें चलना पड़ेगा? Three fourth. Yes exactly, देखिए यहाँ पे रेडियस का थ्री फोर्थ ही चलना पड़ रहा है। So correct answer three R by four. Done.
Yes sir.
Any more question?
नहीं सर।
चलिए बच्चों, तो आज का टॉपिक हम करने वाले हैं, आज के टॉपिक का नाम है escape velocity. Escape velocity, escape को हिंदी में कहते हैं पलायन करना, मतलब किसी जगह को छोड़ के चले जाना। Just escape out from here, मतलब दफा हो जाना यहाँ से। तो एक तरीके से यहाँ से एस्केप का मतलब क्या है, किसकी बात कर रहे हैं, किसके एस्केप की बात कर रहे हैं? मान लीजिए ये आपकी अर्थ है, अर्थ की सरफेस पर कोई ऑब्जेक्ट बैठी हुई है। ओके, अर्थ के सरफेस पर कोई ऑब्जेक्ट आपके पास में बैठा हुआ है और आपको इसके सरफेस से इस ऑब्जेक्ट को हमेशा हमेशा के लिए बाहर भेजना है, मतलब ये कभी ना आए, ये gravitation zone के बाहर चला जाए, ठीक है ना। और एक बार gravitation zone के बाहर निकल जाएगा फिर ये कभी लौट करके नहीं आएगा।
Yes sir.
तो आपको इसको इतनी वेलोसिटी देनी है, तो वो वेलोसिटी जिसको दिए जाने पर ये कभी भी वापस अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड में नहीं आएगा, उस वेलोसिटी को हम क्या बोलते हैं बेटा? Escape velocity.
Escape velocity.
जी हाँ, तो इसका कंसेप्ट क्या है? इसका कंसेप्ट ये है कि बेटा अगर ये यहां पर बैठा है इस पॉइंट पर, तो किस एनर्जी के कारण यहाँ पे बैठा हुआ है? यदि कोई पार्टिकल अर्थ की सरफेस पर बैठा हुआ है तो यदि मैं इस पॉइंट पर इसकी टोटल एनर्जी की बात करूं तो दो टाइप की एनर्जी होती है किसी भी बॉडी की mechanical energy, kinetic plus potential. बोलिए यस कि नो?
Yes sir.
अब भैया रुका हुआ है अर्थ पे तो काइनेटिक तो जीरो है, कोई ऑब्लिक कोई पत्थर वगैरह है, बट पोटेंशियल एनर्जी याद है आपको कितनी होती है? Minus G mass of earth small M upon radius of earth. बोलिए होता है कि नहीं होता है?
हाँ सर।
ये होती है पोटेंशियल एनर्जी, क्योंकि यहाँ अर्थ का मास कैपिटल एम है, एम ई है, और ये जो बैठा हुआ है इसकी रेडियस अर्थ की कितनी है? आर ओके, तो इस एनर्जी को लेकर के ये बैठा हुआ है।
आ रही है। हाँ सर।
ये नेगेटिव एनर्जी क्या बता रही है? इसके अट्रैक्शन को बता रही है कि इतनी नेगेटिव एनर्जी लेकर के बैठा हुआ है। अगर मैं जितनी इसकी नेगेटिव एनर्जी है, मतलब इसके पास टोटल एनर्जी कितनी हो गई?
Yes sir.
U, U equals to इसके पास कितनी है? Minus G mass of earth mass of the body upon radius of the earth. यदि मैं इसको इतनी ही काइनेटिक एनर्जी दे दूं कि u plus k equal to कितना हो जाए? जीरो।
जीरो।
मतलब मैं इसको अपनी तरफ से इतनी काइनेटिक एनर्जी दूं कि इसकी टोटल एनर्जी क्या हो जाएगी?
जीरो।
जीरो हो जाएगी। जैसे ही टोटल एनर्जी जीरो हो गई, आपको बच्चों पता है कि टोटल एनर्जी जीरो कहाँ पे होती है? पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी कहाँ पे?
Potential constant.
पोटेंशियल एनर्जी खत्म हो जाएगी, मतलब ये इन्फिनिटी पे।
हाँ sir, infinity, yes sir.
मतलब मैं इसको इतनी काइनेटिक एनर्जी दे दूं जो इसकी अट्रैक्शन वाली पोटेंशियल एनर्जी को एक तरीके से न्यूट्रलाइज कर दे। तो न्यूट्रलाइज करने पर इसकी नेट एनर्जी कितनी हो जाएगी? जीरो, और ये एस्केप कर जाएगा।
जीरो।
क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ सर।
तो मेरे को जो इसको काइनेटिक एनर्जी देनी पड़ेगी, इसको मेरे को जोर से जो फेंकना है वो किस फॉर्म में देनी पड़ेगी? हाफ एम वी स्क्वायर, है ना।
Yes sir.
तो u हमारे पास कितना है? Minus G capital M E small M upon radius of earth. और मुझे इसको जो एनर्जी देनी है अपने तरफ से, that is equals to half mass of the body M, क्योंकि मैं एनर्जी किसको दूंगा? इस बॉडी को दूंगा, अर्थ को तो हिला नहीं सकता। मास ऑफ द बॉडी को मेरे को एस्केप कराना है तो उसी को मैं मारूंगा। कितनी जोर से मारूंगा? वी वेलोसिटी से। और ये वी वेलोसिटी इतनी जोर है कि ग्रेविटेशन से बाहर कर रही है, इसलिए मैंने यहाँ पे एक सबस्क्रिप्ट यूज किया है V escape. Now total energy equal to कितना हो गई? जीरो।
जीरो.
क्लियर कि not clear?
Clear sir.
Now it is one by two small m into V escape का स्क्वायर, माइनस वाली चीज यहाँ जाएगी प्लस में, सो कैपिटल जी माइनस की चीज प्लस हो गई यहाँ पे, so it is equals to capital G mass of the earth mass of the body upon radius of the earth. Small m से स्मॉल एम कैंसिल हो गया है, तो वी एस्केप का स्क्वायर इक्वल टू टू जाएगा नीचे से पलट करके ऊपर चला जाएगा, two G M E upon R E.
R E.
Clear कि not clear?
Yes sir.
सो बेटा वी एस्केप का सबसे इंपॉर्टेंट और पहला डेरिवेशन हमारे पास बन चुका है, that is equals to two times G M E upon.
Under root two G M E by R E.
R E.
radius of earth. Yes, this is first derivation for escape velocity. तो आप देख रहे हैं कि एस्केप वेलोसिटी किस पे डिपेंड करती है? Mass of earth पे।
Mass of earth पे।
V escape is directly proportional to under root of mass of earth and it is inversely proportional to radius of the earth. ठीक है, मास जितना ज्यादा होगा प्लैनेट का उतनी ज्यादा एस्केप वेलोसिटी लगानी पड़ेगी। राइट और रॉन्ग?
Yes sir.
Okay, तो ये हो गई। अब इसको हम दूसरे टर्म में बदलते हैं बेटा, इसको हम स्मॉल जी के टर्म्स में लिखते हैं क्योंकि वो भी आता है हमारे पास में। ठीक है, तो हम यहाँ पे V E equals to under root two G M E upon capital R E बना चुके हैं, two G mass of earth upon radius of earth बना चुके हैं। बट you know, हम जानते हैं since small G equal to क्या होता है बेटा, capital G M E upon radius of earth का स्क्वायर।
R E.
पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया?
Yes sir.
ये जो होता है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होता है। सो यहाँ से जी एम ई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, G times radius of earth का स्क्वायर। तो यहाँ पे मैं वैल्यू पुट कर दूँ, V escape equals to two G M E की जगह क्या हो जाएगा, स्मॉल जी और आर ई का स्क्वायर, और यहाँ पे आर ई हो जाएगा, आर ई से आर ई कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास क्या बन गया, this is equals to two into G into radius of earth. अब यहाँ पर आप सारी वैल्यू पुट कर दें, रेडियस ऑफ अर्थ है ना, और टू इंटू, तो ये मेन फॉर्मूला बन गया आपका एस्केप वेलोसिटी का। क्या बन गया एस्केप वेलोसिटी का formula, two G R E. Clear है बेटा?
Yes sir.
अब यदि यहाँ पे आप वैल्यू पुट कर दें, है ना, तो जी की वैल्यू कितनी होती है, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और रेडियस ऑफ अर्थ क्या होती है, 6400 किलोमीटर, यानी 6.4 इंटू टेन की पावर सिक्स, मीटर ये होती है। क्लियर?
Yes sir.
तो यदि आप इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं सब कुछ, तो सॉल्व करने के बाद आपके पास we escape कितना आता है, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। मतलब अगर आप किसी चीज को सवा ग्यारह किलोमीटर लगभग की रफ्तार से फेंक दें तो वो चीज कभी अर्थ के एटमॉस्फेयर में वापस नहीं आएगी। So it is nearly 11.2 kilometre per second. Clear बेटा?
हाँ सर।
हाँ, तो ये हो गया अपने पास में एस्केप वेलोसिटी का डेरिवेशन पूरा। सो लेट्स इसको पढ़ लेते हैं एक बार। So the minimum velocity with which body must be projected up as to enable it just overcome gravitational pull is known as escape velocity. The work done to displace a body from the surface earth that is radius of the earth equal to capital R. तो इन्फिनिटी कितना होगा? जस्ट अपोजिट ऑफ उसकी पोटेंशियल एनर्जी होगी। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
तो कितना देना पड़ेगा आपको इसको बेटा? G M M upon R. अब G M M upon R इसकी इसने कर दी पोटेंशियल एनर्जी, और ये पोटेंशियल एनर्जी आपको अपोजिट किस फॉर्म में देनी पड़ेगी? काइनेटिक की फॉर्म में। तो आप मेरा तरीका याद रखिए जो मैंने आपको बताया कि the total energy should be zero, तो potential plus kinetic equal to zero. Clear बेटा?
Yes sir.
तो ऑटोमेटिकली ये सब कुछ हो जाएगा, है ना। और आपके पास में देखिए सॉल्व होकर के V is equals to under root two G R value put करने के बाद 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। ठीक है,
हाँ सर।
ओके। सो यहाँ पे आप देखें कि क्या मास पे डिपेंड कर रहा है? नो। किसके मास पे? बॉडी के मास पे डिपेंड नहीं कर रहा, प्लैनेट के मास पे कर रहा है, मगर किसको आप फेंक रहे हो उससे, उसके मास से कोई मतलब नहीं है। तो चाहे आप एक छोटे से पत्थर को फेंको, चाहे आप एक हाथी को फेंको, मास पे डिपेंड नहीं करेगा, क्योंकि स्मॉल एम कट जाता है।
नहीं करेगा।
यहाँ पे कहीं पे भी स्मॉल एम नहीं आ रहा है, मतलब एस्केप वेलोसिटी बॉडी के मास पे डिपेंड नहीं करती है। Escape velocity does not depend on the mass of the body, angle of projection, angle of direction और प्रोजेक्शन। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
Yes. अभी किसमें कभी कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि एटमॉस्फेयर पे एयर प्रेजेंट क्यों नहीं है। देखिए एटमॉस्फेयर पे एयर प्रेजेंट क्यों नहीं है, किसके एटमॉस्फेयर पे? मून के एटमॉस्फेयर के। ये देखिए ये अर्थ है और ये अर्थ का सैटेलाइट मून है, ठीक है,
Yes sir.
Clear है बेटा?
Yes sir.
ये अर्थ का सैटेलाइट मून है। अब देखिए क्या है कि यहाँ पर दो प्रकार जो गैसेस होती है ना, इस उसकी एक नेचुरल स्पीड होती है। गैस जो होती हैं एटमॉस्फेयर के अंदर, उनकी स्पीड को बोलते हैं हम वी आर एम एस, मतलब रूट मीन स्क्वायर स्पीड। और गैस को या किसी भी पार्टिकल को बाहर कूद जाने के लिए जो स्पीड चाहनी पड़ती है वो क्या होती है? We escape. तो बेटा नेचुरली जो गैसेस की आर एम एस स्पीड है वो एस्केप वेलोसिटी से क्या है? ज़्यादा।
ज़्यादा।
अब भैया एस्केप से ही ज़्यादा है तो बनेगी तो जरूर, मगर पैदा होते से ही क्या कर जाएंगी? एस्केप कर जाएंगी, क्योंकि उनकी चलने की स्पीड उस प्लानेट की लिए जो एस्केप वेलोसिटी है उससे भी क्या है? ज़्यादा है।
ज़्यादा है।
तो एस्केप मतलब उनकी वेलोसिटी, नेचुरल वेलोसिटी ही एस्केप वेलोसिटी से ज़्यादा है, इसलिए वो क्या कर जाएंगी? एस्केप कर जाएंगी। Atmosphere on moon is absent because root mean square velocity of gases particle is greater than the escape velocity. Clear कि not clear बेटा?
Yes sir.
हाँ, अगर आपकी एस्केप वेलोसिटी आपकी नेचुरल मोशन की वेलोसिटी से ज़्यादा है तो आप इस प्लैनेट में या किसी बॉडी में रह ही नहीं सकते हैं, क्योंकि वो एस्केप कर जाएगा। Done.
Yes sir.
So this is complete about escape velocity. चलिए बच्चों, तो सिलेबस की बात कर लेते हैं। Gravitational and potential, gravitational potential energy and gravitational potential हमने डिस्कस कर लिया है। एस्केप स्पीड या एस्केप वेलोसिटी भी बात होती है। अब बात करते हैं, एक और है ऑर्बिटल वेलोसिटी ऑफ सैटेलाइट, ठीक है ना। ऑर्बिटल वेलोसिटी देख लेते हैं कि ऑर्बिटल वेलोसिटी क्या होती है। चलिए ऑर्बिटल वेलोसिटी बता दें। ऑर्बिटल वेलोसिटी सैटेलाइट की, देखिए ये हमारी अर्थ है, अर्थ का मास है एम ई और अर्थ की रेडियस है आर ई। तो मास में थोड़ा सा नीचे लिखूं तब आपको रेडियस देखने का मौका मिलेगा। ये देख लीजिए, ये एम ई है और यहाँ तक रेडियस है आर ई, और ये क्या है भाई साहब, एच हाइट है, क्योंकि सैटेलाइट कुछ दूरी पर चक्कर लगाते हैं। This is height H, okay.
Yes sir.
सौ, दो सौ, तीन सौ किलोमीटर की दूरी से चक्कर लगाना स्टार्ट हो जाता है। तो ये हो गया एच ओ, एच डिस्टेंस हो गई सरफेस से। Total mass of the earth equals to M E. मान लीजिए यहाँ पर कोई सैटेलाइट है और ये सैटेलाइट क्या कर रहा है, ऑर्बिट कर रहा है। किसको करेगा ऑर्बिट? अर्थ को। अर्थ को ये ऑर्बिट जब कर रहा है तो जिस स्पीड से ये ऑर्बिट करेगा अर्थ को, उस लीनियर स्पीड को बोलते हैं ऑर्बिटल स्पीड या ऑर्बिटल वेलोसिटी, ठीक है।
Yes sir.
आपको याद होगा मैंने बताया था कि किसी भी चीज को अगर सर्कुलर पाथ में घुमाना है तो आपको उस पर टाई पकड़ के खींचना पड़ेगा, मतलब एक फोर्स लगाना पड़ेगा। और यहाँ पर ये फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, मतलब जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है वो सैटेलाइट के लिए नेसेसरी सेंट्रिपेटल फोर्स प्रोवाइड करता है। मतलब centripetal force provided to the satellite being given by gravitational force. So यहाँ से थ्योरी स्टार्ट होगी, F centripetal is equals to F G.
Yes sir.
Clear?
Yes sir.
Centripetal कौन ले रहा है बेटा? सैटेलाइट ले रही है। ग्रेविटेशनल कौन दे रहा है? अर्थ दे रही है। कितने डिस्टेंस पर बेटा ये सैटेलाइट बैठा हुआ है? आर डिस्टेंस पर, small R that is called R E plus H.
और R E plus H.
Okay, चलिए बनाते हैं।
Yes sir.
तो सेंट्रिपेटल फोर्स का फॉर्मूला मैंने क्या पढ़ाया था? F C equal to M V square by R.
M V square one R.
Okay, so यहाँ पे एफ सी यानी इस बॉडी पर, सैटेलाइट पर लगने वाला सेंट्रिपेटल फोर्स कितना होगा? Small M mass V orbital का स्क्वायर, क्योंकि जिस वेलोसिटी से चलेगा वो ऑर्बिटल वेलोसिटी होगी, अपॉन रेडियस, है ना, distance from the source R.
जहाँ से ये इसको मिल रहा है उस ऑब्जेक्ट की रेडियस जिसके अबाउट ये चक्कर लगा रहा है m v square by r. Now this force is given by gravitational force that equal to G M E small m upon r का स्क्वायर। क्लियर बेटा?
Yes sir.
अब m से m cancel हो गया, वाह भाई वाह, मतलब यहाँ पे तुरंत हमको समझ में आ गया कि ऑर्बिटल वेलोसिटी जो होती है वो सैटेलाइट के मास पे डिपेंड नहीं करती है, क्योंकि दोनों मास कैंसिल हो गए।
नहीं करती है।
क्लियर?
हाँ सर।
नाउ एक आर से एक आर और कैंसिल कर दीजिए।
एक आंसर हो जाएगा।
Now we orbital का square equals to capital G mass of earth upon R.
R square. अच्छा sorry R R.
Okay, yes, G M E upon यहाँ पे आर हो गया है। तो V orbital equals to under root G capital M E upon कितना आर। ये हो गई ऑर्बिटल स्पीड का फॉर्मूला। डन बेटा?
Yes sir.
तो बच्चों ये ऑर्बिटल स्पीड का फॉर्मूला हो चुका है। थोड़ा सा यहाँ इसको हम एलिबरेट करते हैं, हमको थोड़ा सा एलिबरेशन की जरूरत है। तो वी ऑर्बिटल इक्वल टू बेटा capital G M E upon बेटा जो स्मॉल are है बेटा वो क्या होगा, radius of earth plus H, R E plus H. Okay, what is H?
Yes sir.
H is height from the earth. अब यदि कोई सैटेलाइट नियर बाई ऑर्बिट कर रहा है, फॉर नियर बाई सैटेलाइट्स, अगर कोई सैटेलाइट आसपास में घूम रहा है, गति कर रहा है, तो आर ई प्लस एच भाई कितना होगा, दो तीन सौ किलोमीटर होगा। अब बेटा रेडियस ऑफ अर्थ खुद कितनी होती है, सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर, और उसके सामने दो तीन सौ किलोमीटर कोई मायने नहीं रखता है, तो radius of earth plus H near about कितना हो जाएगा बेटा, आर ई हो जाएगा, नहीं होगा भाई?
Yes sir.
अगर अर्थ के सरफेस के नियर कोई घूम रहा है तो उसके लिए आर ई प्लस एच जो होगा वो नियर अबाउट कितना हो जाएगा, आर ई हो जाएगा।
R E.
Okay, तो अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए। Now V orbit equals to under root G M E upon कितना था, R E plus H था, तो मैं इसको आर ई लिख सकता हूँ।
R E plus H. R E लिख सकते हैं।
V orbit equals to G capital M E upon R E.
R E.
अब यह फिर से देखिए फॉर्मूला, आप जानते हैं कि इस एक फॉर्मूला ये बन गया, ये किसके लिए है, अर्थ के नियरर ऑर्बिट करने वाले सैटेलाइट के लिए।
अर्थ के।
अब देखिए जी का फॉर्मूला कितना होता है, capital G M E upon R E का स्क्वायर।
ये था हमारे पास जी का फॉर्मूला। तो यहाँ से यदि मैं जी एम ई की वैल्यू निकाल लूँ तो it will be G radius of earth का स्क्वायर। अब आइए यहाँ पे पुट कर देता हूँ। So V orbit equals to under root क्या हो जाएगा, जी रेडियस ऑफ अर्थ का square whole divided by radius of earth. तो ये इसको क्या कर देगा, कैंसिल कर देगा। कहने का मतलब फॉर्मूला कितना आ चुका है, G R E. Okay, so orbital velocity कितनी आ चुकी है, जी आर E.
Yes sir. G R A.
ठीक है, तो मजे की बात क्या है बेटा, मजे की बात ये है कि आपने दो दो वेलोसिटी देख ली, आपने एस्केप वेलोसिटी देखी थी, यदि भूला नहीं है तो उसका डेरिवेशन कितना आता था, two G R E.
Yes sir. हाँ sir. Two G R E.
और जो ऑर्बिटल वेलोसिटी आई है वो कितनी आई है, केवल जी आर ई। यस और नो?
Yes sir.
तो दोनों में रिलेशन क्या दिख रहा है कि जो एस्केप वेलोसिटी है वो ऑर्बिटल वेलोसिटी का रूट टू टाइम्स है।
Two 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 M sir.
So escape velocity equal to root two times of orbital velocity. Done.
Yes sir.
तो escape velocity equals to root two times of orbital velocity. Any problem?
हाँ नहीं sir.
Okay, so this is complete about orbital velocity. तो यहाँ पे हमारी ऑर्बिटल वेलोसिटी भी कंप्लीट हो जाती है। अब चलिए पढ़ते हैं केपलर्स के लॉस। जोहानस केपलर एक बहुत ही महान साइंटिस्ट, ठीक है ना, महान एस्ट्रोलॉजर, ठीक है ना। तो इन्होंने ऑब्जर्वेशन करी, ऑब्जर्वेशन करी, रात रात तक जगते थे, तारों को घूमते देखते थे। कोई इतने पावरफुल टेलीस्कोप भी नहीं थे उस समय कि लोग बिल्कुल एग्जैक्ट मोशन को समझ पाएँ, मगर इतनी ज़्यादा इनके अंदर क्यूरियोसिटी थी कि उसके बाद ये इन्होंने कुछ लॉस दिए जो बिल्कुल सही बैठते एकदम आज भी। तो Kepler law of planetary motion, Kepler ने प्लैनेट के चलने के तरीके के बारे में बताया। जनरली आज हम planet solar system class three four से पढ़ने लगते हैं और हमसे कोई पूछता है तो हम यही बताते हैं कि भाई साहब सेंटर में एक सन होता है, इसके चारों तरफ रिवॉल्विंग स्फेरिकल ऑर्बिट बने हुए हैं। बने कि नहीं बने बेटा?
Yes sir.
जिसमें सबसे पहले आपका वीनस आ जाता है, है ना, फिर मरकरी है, फिर अर्थ है तीसरे नंबर पे, पहले मरकरी है शायद, हम्म, फिर वीनस है, फिर अर्थ है।
Yes sir.
तो इस तरीके से फिर चौथे नंबर पे आपके अलग अलग प्लैनेट हैं, ये घूमते हैं। तो ये सब हम, हम आज जानते हैं। इसके बारे में जो बताया केपलर ने बताया, केपलर ने पहला लॉ दिया, लॉ ऑफ ऑर्बिट। तो केपलर ने कहा कि भाई आप जो है ये स्फेरिकल समझना बंद कर दो, जो भी प्लैनेट हैं वो सन के About revolve कर रहे हैं, वो स्फेरिकल ऑर्बिट में नहीं रिवॉल्व कर रहे हैं, वो इलेप्टिकल ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहे हैं।
Elliptical order.
मतलब जैसे हम बचपन से पढ़ते आते हैं कि बीच में हमने सन को रख दिया और इस तरीके से स्फेरिकल ऑर्बिट बनाते हैं, दैट इज टोटली रॉन्ग। तो क्या है एक्चुअल ऑर्बिट कितनी है बेटा? इलेप्टिकल। कैसी ऑर्बिट है बेटा?
Elliptical.
Elliptical. मतलब सन के अबाउट जो है इलेप्टिकल ऑर्बिट में सारे प्लैनेट गति कर रहे हैं। Every planet revolve around the sun in an elliptical orbit with sun as one of its focus. तो आपने कोनिक सेक्शन में पढ़ा है, क्लास एलेवेंथ में मैथ्स में आपने कोनिक सेक्शन में पढ़ा है कि बेटा जो एलिप्स होता है उसकी दो फोकस होती हैं। बोलिए पढ़ा कि नहीं पढ़ा?
Yes sir. हाँ सर।
ये एलिप्स है, ये एलिप्स की मेजर एक्सिस होती है, ये एलिप्स की माइनर एक्सिस होती है, यस और नो?
हाँ सर।
और बेटा इसकी दो फोकस होती हैं, a one focus is called S one, second focus is S two. तो यहाँ पर बताया केपलर साहब ने कि सन जो होता है किसी एक फोकस पे हो सकता है, आइदर एस वन पे हो सकता है या एस टू पे।
एस टू पे।
सन दो नहीं है, सन एक है, मगर या तो इसमें प्रेजेंट होगा या इसमें प्रेजेंट होगा। Clear?
Yes sir.
So when a particle move with respect to two fixed point in such a way, अब ये एलिप्स की डेफिनेशन बता दी है। <clears throat> एलिप्स की डेफिनेशन क्या होती है? एलिप्स की डेफिनेशन ये होती है, mathematical definition, P S one plus P S two equal to two A. What is two A? Length of major axis. ये एलिप्स की डेफिनेशन होती है कि अगर कोई पार्टिकल इस तरीके से मूव करता है, ये कोई पार्टिकल है पी, तो इसकी दो फोकस से डिस्टेंस, ये डिस्टेंस पी एस वन बनेगी और ये डिस्टेंस पी एस टू बनेगी।
Yes sir.
तो अगर कोई पार्टिकल किसी प्लेन में, तो पार्टिकल की जगह यहाँ प्लैनेट मूव कर रहा है, तो कोई प्लैनेट प्लेन में ऐसे मूव कर रहा है कि इसकी दोनों फोकस से डिस्टेंस का सम किसके इक्वल है? मेजर एक्सिस की लेंथ के।
Major का।
Okay, so here when a particle move with respect to two fixed points such a way that the sum of the distance from two points is always constant, then the path of the particle is ellipse. Two fixed point are called focus point. Clear beta?
Yes sir.
Okay. अब नेक्स्ट है law of area and law of time, जिसको हम कल कंप्लीट करेंगे और उसके साथ ये हमारा चैप्टर फिनिश हो जाएगा। हाँ, ऑर्बिटल वेलोसिटी जो रह गई थी उसका डेरिवेशन यहाँ पे दिया हुआ है, ये देख लें आप लोग। दिस इज ऑर्बिटल वेलोसिटी जिसको मैंने करा दिया है, ये कंप्लीट हो चुकी है ऑर्बिटल वेलोसिटी।
So what is orbital velocity? Under root g r, और ये कितना आया था? 8 kilometre per second.
बस
Orbital velocity जो होती है मास पर इंडिपेंडेंट होती है, मतलब बॉडी के मास पर डिपेंड नहीं करती है।
नहीं होती है।
किस पे डिपेंड करती है? प्लैनेट के मास पे डिपेंड करती है, radius of the orbit पे डिपेंड करती है और जी पे डिपेंड करती है उस प्लैनेट के।
Planet radius of orbit पे और
ओके, और एक्चुअली प्लैनेट के मास पे डिपेंड कर रही है तो उसको हम डेंसिटी से रिप्लेस कर सकते हैं।
यस.
क्लियर?
Yes sir.
अगर डिस्टेंस के लिए हम फॉर्मूला बनाएँ तो v is inversely proportional to under root r, और अगर अर्थ की रेडियस के लिए, प्लैनेट की रेडियस के लिए फॉर्मूला बनाएँ तो it is directly proportional to r। चलिए ये सारी चीज़ें धीरे धीरे करिए, तब आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। सो, यहाँ पर हमारे पास ये टॉपिक हमारा इतना पूरा हो जाता है। अब केवल हमारे पास क्या बचा हुआ है? हमारे पास बचा हुआ है केवल और केवल केपलर्स लॉ ऑफ मोशन में हमको जो पढ़ना है second law and third law. ठीक है बेटा,
Yes sir.
Okay that's it.